हाय फ्रेंड्स, आज मैं एक एंटासिड कैप्सूल का रिव्यू करने जा रहा हूँ। पेट में बनने वाली गैस, जलन और बदहजमी से निपटने के लिए इस प्रोडक्ट का इस्तेमाल किया जाता है। ब्रांड नेम की अगर मैं बात करूँ तो doctor Rab L S R capsule brand name से यह मार्केट में उपलब्ध होता है। Doctor Best pharmaceuticals private limited के द्वारा इसका प्रोडक्शन किया जाता है। कंपोजिशन के रूप में इसमें levosulpride 75 मिलीग्राम और Rabeprazole 20 मिलीग्राम की मात्रा में उपलब्ध होता है। कीमत की अगर बात करें तो 10 कैप्सूल का एक स्ट्रिप मार्केट में फिफ्टी एट रुपीज़ का उपलब्ध होता है। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक आ जाएं और आप मेरा कोई भी वीडियो को मिस ना करें। अगर आपने फ्रेंड्स इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल किया है तो आपके क्या-क्या एक्सपीरियंसेस रहे हैं कमेंट सेक्शन पर लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। आइए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं इस प्रोडक्ट के कुछ वैकल्पिक ब्रांड्स के बारे में। तो फ्रेंड्स, रेबोनिक प्लस कैप्सूल जिसे एरिस लाइफ साइंसेज लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, हैप्पी एल कैप्सूल जिसे जायडस कैडिला के द्वारा बनाया जाता है, बेलोच एल कैप्सूल जिसे टोरेंट फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, नियोफ्राइड टोटल कैप्सूल जिसे इंटास फार्मास्यूटिकल्स के द्वारा बनाया जाता है और रेजो एल कैप्सूल जिसे डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरीज लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। फ्रेंड्स, मार्केट में मिलने वाले सेम कंपोजिशन के साथ उपलब्ध कुछ ऐसे ब्रांड्स होते हैं जो आप इस प्रोडक्ट के ना मिलने की स्थिति पर भी परचेस करके अपना काम चला सकते हैं। आपको इफेक्ट सेम मिलेगा क्योंकि इनके अंदर का साल्ट या मॉलिक्यूल सेम होता है। अब देखते हैं फ्रेंड्स इस मेडिसिन या इस प्रोडक्ट के कुछ उपयोग के बारे में। तो जैसा मैंने पहले आपको बताया, यह एक एंटासिड टैबलेट या कैप्सूल है जिसके कारण आपके पेट में बनने वाले एसिड की अधिक मात्रा को यह रेगुलेट करता है। इसके साथ ही यह मेडिसिन जी ई आर डी यानी गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लक्स डिसीज़ के लिए भी यूज़फुल होता है। इंटेस्टिनल अल्सर के लिए इस मेडिसिन का उपयोग किया जाता है। इरिटेबल बॉवेल सिंड्रोम एक डिसीज़ होती है जिसके लिए भी इस मेडिसिन का उपयोग किया जाता है। अब देखते हैं फ्रेंड्स इस मेडिसिन के कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट के रूप में। तो फ्रेंड्स, मिचली का आना, उल्टी का आना, पेट में दर्द होना, डायरिया या दस्त का होना, पेट में फूलना यानी गैस का बनना, कब्ज होना, सिर दर्द होना, कमजोरी लगना, नींद आना, चक्कर आना और सर्दी जैसे लक्षणों यानी फ्लू का होना इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट के रूप में देखे गए हैं। अब देखते हैं फ्रेंड्स इस मेडिसिन को इस्तेमाल कैसे करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आपके फिजिशियन या डॉक्टर की एडवाइस के अनुसार ही आपको मेडिसिन का इस्तेमाल करना चाहिए। इसे साबुत निगलना चाहिए, इसे चबाना, तोड़ना, कुचलना या पीसना नहीं चाहिए। इस मेडिसिन को खाली पेट लेने की एडवाइस की जाती है। खाना खाने के पश्चात यह मेडिसिन अधिक वर्क नहीं करती है। अब देखते हैं फ्रेंड्स ये मेडिसिन काम कैसे करती है। तो फ्रेंड्स, कंपोजिशन के सेक्शन में मैंने आपको पहले ही बताया है कि यह दो दवाओं का एक मिश्रण होता है। इसमें levosulpride और Rabeprazole होता है। levosulpride एक प्रोकाइनेटिक होता है जो एक प्रकार के केमिकल मैसेंजर्स यानी एसिटिलकोलिन की मात्रा को बढ़ाने का काम करता है। इसके बढ़ जाने से जो पेट का मूवमेंट होता है, इंटेस्टाइन का जो मूवमेंट होता है वह बढ़ता है।
साथ ही साथ यह जो मेडिसिन होती है यह रिफ्लेक्स की कंडीशन को रोकती है, यानी जो एसिड होता है स्टमक में जो बनता है फूड पाइप में जाने से इसको रोकते हैं, यानी जो आपका इसोफेगस होता है, अन्न नली या ग्रास नली जिसे आप कहते हैं, उस पर एसिड जाने से यह रोकता है और जिसके कारण आपको होने वाली जो हार्ट बर्न की कंडीशन होती है, छाती में जलन होती है, गैस बनती है, डकार आती है, खट्टी खट्टी टेस्ट ऊपर आता है मुंह में, तो वो सारी कंडीशन से आपको राहत मिलती है। रेबेप्राजोल इसमें जो पाए जाने वाला दूसरा कंटेंट होता है वह एक प्रोटॉन पंप इनहिबिटर यानी पीपीआई होता है। यह आपके शरीर में बनने वाली, स्पेशली स्टमक में बनने वाले जो एसिड होता है उसकी मात्रा को रेगुलेट करता है, उसकी मात्रा को कम करता है, जिसके कारण आपको एसिड रिलेटेड जो इंडाइजेशन और अल्सर की कंडीशंस होती है उसमें आपको राहत मिलती है। अब फ्रेंड्स देखते हैं मेडिसिन से जुड़ी कुछ अन्य बातों के बारे में। तो फ्रेंड्स इस मेडिसिन को लंबे समय तक राहत प्रदान करने के लिए आपको उपयोग करने के लिए उपलब्ध कराया जाता है। विशेष रूप से आपको मेडिसिन को खाने के समय से एक घंटे पहले लेना चाहिए। मेडिसिन को लेने के दौरान किसी अन्य मेडिसिन का सेवन नहीं करना चाहिए। आपको अगर पानी जैसा दस्त लग रहा है या पेट में दर्द हो रहा है या बुखार आ रहा है और ठीक नहीं हो रहा है तो आपको अपने चिकित्सक से इस बारे में परामर्श अवश्य करना चाहिए। इस मेडिसिन को लेने के दौरान आपको अल्कोहल का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे पेट खराब होने की संभावना बढ़ जाती है। आपको मैं एक विशेष बात बता देना चाहता हूं कि यहाँ पर अगर आप लंबे समय तक इस मेडिसिन को इस्तेमाल करते हैं तो आपकी हड्डियां कमज़ोर हो सकती हैं या टूट सकती हैं। पर्याप्त मात्रा में डाइटरी कैल्शियम आपको लेना चाहिए जो आपका डॉक्टर आपको एडवाइस करता है। विटामिन डी या उसके सप्लीमेंट्स भी आपको लेना चाहिए। आपको डॉक्टर के द्वारा सजेस्ट की गई अवधि से अधिक पीपीआई यानी ये जो गैस वाली मेडिसिन्स होती हैं, पेट में जलन या छाती में जलन से राहत पाने के लिए जिन मेडिसिन्स का आप उपयोग करते हैं, तो डॉक्टर के द्वारा सजेस्ट की गई अवधि से अधिक इस्तेमाल आपको नहीं करना चाहिए। आप अगर गर्भावस्था में है या स्तनपान करा रहे हैं तो यह एडवाइजेबल है कि आप अपने डॉक्टर से परामर्श के पश्चात ही मेडिसिन का सेवन करें। सेल्फ मेडिकेशन आपको नहीं करना चाहिए। इस मेडिसिन को चला लेने के दौरान आपको कंसंट्रेशन लॉस की कंडीशंस का सामना करना पड़ सकता है। आता है ऐसा कोई भी काम जैसे ड्राइविंग या कोई हैवी मशीनरी का वर्क आपको नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे आपकी क्षमता प्रभावित हो सकती है। किडनी रोग और लीवर रोग की समस्या का अगर आप सामना कर रहे हैं तो यह आपके लिए एडवाइजेबल है कि अपने डॉक्टर से परामर्श करने के पश्चात ही मेडिसिन का सेवन करें। सेल्फ मेडिकेशन आपके लिए घातक हो सकता है। तो फ्रेंड्स ये था एक छोटा सा रिव्यू मेडिसिन के ऊपर। मैं उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। किस इसी तरह के मेडिसिन के रिव्यू के रिलेटेड हमारे चैनल पर लगातार वीडियोस आते रहते हैं। इस वीडियो में फ्रेंड्स बस इतना ही। किसी अन्य अच्छे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ आपसे फिर मुलाकात करता हूँ। तब तक के लिए गुड बाय, आपका दिन शुभ हो, जय हिंद।